हेलो फ्रेंड स्मार्ट नेटिंग चैनल में आपका स्भागत है प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और मेरी वीडियो को लाइक करें तो चलिए आज मैं आपके लिए जो शज्जे वाली टोपी लेके आई हूँ जो गर्ल्स के लिए है जो चार-पांच साल के बच्च 16,本-दो पांच ब्च्च पांच लाइंज जे है है एक दो तीन चार और 5 10 लाइन हमने यह उल्टा उल्टा ले लिजीए चाहिए सीधा सीधा ले ले लिजीए एक ही तरह से यह vested हाए दस सलाईयां हमने डालने के बाद ये हमने हर एक फंदे में से हर एक फंदे का दो करने हैं जैसे हमने 100 फंदा यहां डाला है यहां पे हमारा एक फंदा इधर से शोड़के और एक इधर से शोड़के बाकी सारे फंदों के एक के दो बनाने हैं मतलब कि 200 फंदे में से हमारे दो कम आएंगे 198 फंदे हमारे यहां पर आने चाहिए यह सीधा सीधा हमने यह 10 जा 11 सलाइण बनाने के बाद यह हमने जाली डालके यह डिजाइन डाला है दूसरे कलर से और 10 सलाइण यहां डालके यहां पर दो का हमने एक किया है जैसे जहाँ पर बढ़ाना है वैसे जहाँ पर गटाना है चलिए मैं आपको बना के बिताती हूँ यह मैंने बड़ी कैप बनाई है मैं आपको शोटी में सारा परसेस बता दूँगी यह देखिए एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चोदा, पंद्रा यह मैंने तीस फंदों में आपको यह कैप शोटी सी बना के दिखाऊंगी परसेस सारा यही रहेगा बड़ी बाली का ही यह फंदे केवल हमें थोड़े लेने है यह मैंने थोड़े फंदों में आपको बताना है यह देखिए यह मैंने शोटी कैप के हिसाब से यह दो लाइन्स डाली है चार से लाइने डालने के बाद मैंने यहाँ पर कैसे करना है हमें यह वाला पोर्शन बनाना है बड़ाने वाला ये देखिए एक फंदा हमने ऐसे ही लिया और ये एक का दो बनाने है ये देखिए एक बार आगे से लिया और एक बार पीशे से ये देखिए एक सीधा फंदा लिया और एक पीशे से ऐसे ही हमने सारे फंदों के एक के दो एक के दो बनाने है एक बार आगे से लिया ये देखे और एक बार इसी फंदे को पीछे से ऐसे बनाना है ये देखे एक का हमारा दो बन जाएंगे ये देखे ऐसे और ये पीछे से बनाया ऐसे ऐसे ये पीशे से बनाया यासे ये बैसे थो हमने सीधा ही लेना है ये देखिए एक फंदा हमने सिंपल सीधा ले लिया और इसी सलाई को मोड़के पीशे से ऐसे बनाना है सारे फंदों का हमने एक के दो एक के दो बनाते जाना है केवल पहले वाला और लास्ट वाला फंदा छोड़के यह हमारा सलाई के एंड में लास्ट फंदा है यह देखिए यह भी हमने एक का दो और यह लास्ट वाला हमने यह हमारा एजस्टिट है यह हमने ऐसे ही उतार लेना है आगे रॉंग साइड हमारी यह ऐसे ही उतारना है और रॉंग साइड से सारी सलाई उल्टी के उल्टी डेलेगी ऐसे ही करके हमने इसमें 10 जा 11 सलाईया आप डाल लीजिए जो अगर बड़ी बाली आप कैप बना रहे हो लेकिन मैं इसमें थोड़ी सलाईया डालूंगी मैं आपको 5 जा 7 सलाईया इसमें डालके फिर से जेब वाला डिजाइन बना बताऊंगी यह हमारी रॉंग साइड है यह हमारी उल्टी सलाईया आएगी ऐसे ही करके हमने सीधी और उल्टी सलाईया डालके पांच चा साथ सलाईय हमने मैं बना के आपको बताऊंगी देखिए प्रेंट यह हमने दूसरा कलर स्टार्ट किया है यह हमारी रॉंग साइड है पांच सलाईय डालने के बाद मैंने यह कलर स्टार्ट किया है इसकी हमने एक सलाई ऐसे ही सीधी सीधी डालनी है यह रोंग साइड है मतलब कि उल्टी डालनी है ऐसे ही इसमें कोशनी गडाना है नहीं बढ़ाना है ऐसे ही हमने यह उल्टी सलाई सारी सिंपल तोर पर ही उल्टी कर लेनी है यह सारी सलाई हमारी उल्टी आएगी देखिए फ्रेंड्स हमारी राइट साइड है यह बाला हमारा अभी यह बाला हमारा डिजाइन बनेगा यह देखिए एक फंदा हमने ऐसे ही लिया धागा आगे किया और दो का हमने एक बनाना है यह देखिए, यहाँ पे हमारी जाली डलेगी, यह देखिए ऐसे, धागा फिर से आगे किया, और फिर से दो का एक बनाना है, फिर से धागा आगे किया, और दो का एक, ऐसे ही करके हमने यह सारी सलाई कम्प्रीट करनी है, धागा आगे किया, और दो का हमने एक बनाना है, फि है ऐसे ही करके हमने यह सारी सलाई कम्प्लीट करनी है कि देखिए लास्ट है हमारा दागा आगे किया और दो का हमने यह एक बना लिया और यह लास्ट वाला फंदा ऐसे ही बनाया अभी देखिए यह हमारा डिजाइन पड़ चुका है अभी हमने फिर से इसी कलर से हमने पांच स्लाइन और डालनी है यह दूसरा कलर हमारा यहीं पर बंद हो जाएगा यह देखिए ऐसे यह उल्टी स्लाइए हमारी ऐसे ही करके हमने यह सारी स्लाइन पांच स्लाइन डालनी है यह जो जाली वाला फंदा है वो भी हमने ऐसे बनाना है ऐसे ही करके हमने सीधी और उल्टी साथ में लेके पांच सलाइना में और बनानी है इसमें हमने यहाँ पे 10 सलाइया बनाई हैं यहाँ पे 11 और यह 2 सलाइया डालने के बाद डिजाइन वाले यहाँ पे 11 फिर से 2 का फिर हमने 2 का यहाँ पे 1 बनाया है यहाँ से हमारे 100 फंदे यहाँ थे और 100 फंदे ही हमने उपर लेने है चलिए मैं आपको पांच सलाइया और डालके इसी कलर से फिर दो का एक करके बताती हूं चलिए फ्रेंड्स जे मैंने पांच सलाइया यहां पर डाल ली हैं अभी क्या करना है दो का हमने एक बनाना है यह हमारे 60 फंदे हैं इनको हमने 30 फंदे बनाने हैं इनके यह दो का एक कैसे करना है यह देखिए दो को ऐसे दो का एक दो का एक यह दो का एक यह दो का एक यह दो फंदों को एक ही बार में ऐसे बनाना है यह दो का एक ऐसे ही करके हमने जो हमारे बॉर्डर वे जितने फंदे थे उतने ही हमने यहां पर दुबारा से बनाने हैं ऐसे ही दो का एक दो का एक करके हमने यह साथ फंदों के तीस फंदे बनाने हैं हमने यह मैं आपको शोटी सी टोपी बना के दिखा रही हूं यह देखिए यह हमारे तीस फंदे बन गए अभी के करना है अभी हमने जे वाला डिजाइन डालके मैं आपको पताऊंगी जे वाला डिजाइन हम डालना है यह देखिए यह दो से लाइन यह दूसरे कलर की डालके एक फंदा दूसरे कलर का और एक दूसरे कलर का ऐसे ही करके हमने यह लाइन कंप्लीट करनी है और आगे मैं ये डिजाइन आपको इसी टोपी में बना के दिखाऊंगी उपर ये डिजाइन कैसे बनाना है देखिए ये हमने दो सलाइना इस कलर की डालनी है कोल्टी और सीधी सलाइना में डालके आपको दो सलाइना डालके बताऊंगी फिर से यह देखिए एक हम इस कलर से बनाएंगे फंदा एक हम इस कलर से ऐसे ही करके हमने यह सारी रोग कम्प्रीट करनी है एक दूसरे कलर से दोनों धागे हमारे साथ साथ चलेंगे एक दूसरे कलर से एक दूसरे कलर से और एक दूसरे से एक एक करके हमने यह पूरी रोग कम्प्रीट ऐसे ही कर लेनी है और यह देखिए और सीधी सलाई फिर से हमारी अगरी ग्रीन कलर की उन से आएगी यह देखिए हमारा ऐसा डिजाइन बनेगा एक इस कलर से और एक इस कलर से ऐसे पंदे बनेगे यह देखिए यह ऐसे बनेगा और दो सलाई यह हमारी यह बल्यू कलर की डालके हमें डिजाइन बनाना है वो मैं इसमें आपको बना के दिखाती हूँ डिजाइन कैसे डालना है ये मैंने साथ फंदे ये बल्यू कलर के लिए है और एक फंद मैंने ये पिंक कलर का लिया है अब देखिए आगे कैसे करना है ये जो पिंक कलर का है इने हमें इन फंदों को हमने बढ़ाना है एक का ये तीन कर लिए, और ये ब्लू वाले जो हैं, वो हमारे पास पांच रह जाएंगे, तीन, चार, और ये पांच, फिर से एक फंदा हमने, ये पिंक का लेना है, और ये बीच वाला पिंक का, और साथ वाला ये पिंक का, तीन हो गए, तीन हो गए, ये पांच हमारे आएंगे, ब् के पाँच बनाने हैं ऐसे ही पूरी डो कम्पलीट कर लेती हुआ हुआ पिर आगे आपको फिर से बताऊंगी देखिए प्रेंड्स के हमारी डोमें एक फिर तीन फिर अब पांच होंगे यह देखिए यह पांच हो गए अभी यह जो ब्लू बाले हैं वो हमारे पास तीन रह जाएंगे यह हमारे काम होंगे और यह हमारे बढ़ेंगे यहां पर यह हमने यह हमारी राइट साइड है यह पिंक कलर है हमारा, यह हमारे पास पांच बंदे होंगे, और यह हमारे पास होंगे तीन बंदे, यह देखे ऐसे, यह हमारे पास पांच होंगे, यह हमने एक इस तरफ से लेना है, पिंक और एक, हमने यह एक इस तरफ से लेना है, यह देखे ऐसे, ये बीच बाले तीन बलू होंगे और ये जो है वो पिंक होगा ऐसे ही करके ये हमने पूरी डो कम्प्लीट करनी है ये देखिए फ्रेंट्स ये हमारी राइट रॉंक साइड है अभी हमने क्या करना है ये जो पांच थे हमने ये साथ बनाने है और ये बलू बाला हमारे पास एक रह जाएगा ये देखिए एक दो और ये तीन ये तीन इस तरफ आएंगे तीन इस तरफ आएंगे पिंक और ये बाला पिंक जो बीच बाला है इन्हें हम बलू बनाएंगे ऐसे ये देखिए ऐसे और फिर से तीन हमारे देखिए फ्रेंट्स, पांच के बाद हमने ये 7 फंदे पिंक के बनाने हैं, कैसे बनाने हैं, 3 फंदे इदर हमारे पिंक के आएएंगे, जो बीच बाला होगा हैं फ कि इस फंदे इसें पिंक के पी बाले होगी, यह देखिए, यह हमारा एक बल्यू का हो गया, तीन हमारे पिंक के होंगे, और एक हमारा बीच बाला जो है, वो बल्यू का होगा, और तीन फिर से हमारे पिंक के होंगे, दोनों साइड में हमारे पिंक के होंगे, और बीच बाला जो फंदा है, तीन फंदे इदर और तीन देकिए फ्रेंड आप हमारे पास जह जो बल्यू बाल अफंदा यह डिजसाइन के अलावा हमें इनका इस इसका हमने तीन बल्यू करने एक इस साइड से लेना है यह देखे कि यह बीच बाला हो गया halo एक कि साइड से बल्यू लिया और एक इस साइड से बल्यू अब हमारे पास जो साथ पंदे थे जो पिंक वाले इन्हें हमने पांच पंदे बनाना है है कि एक इस साइड से कम हो गया और एक दूसरी साइड से कम होगा यह देखिए यही हमारा जो ब्लीयजें वह भी पिंक का आएगा ये देखिए ये हमारे पास पांच बनेगे फिर से और ये जो पिंक का है ये हमने ब्ल्यू का लेना है अभी यह देखिए यह हमारे पास ऐसे तीन आएंगे और यह पिंक के हमारे पास आएंगे पांच और ब्रियू के हमारे पास तीन ऐसे ही करके हमने यह सारी रोग कम्प्लीट करनी है यह देखिए फ्रेंज जहां से हमारा एक तीन पांच साथ और फिर से साथ के बाद हमारे पास पांच बनेगे पिर तीन बनेगे फिर एक बनेगा ऐसे ही यह पीस हमारा टुकडी सी ऐसे ही डिजाइन की बनेंगी ये देखिए फ्रेंट्स, ये हमारे पास पहले एक, फिर तीन, पिर पाँच, फिर साथ, फिर साथ के बाद फिर से पाँच, जब जहां पिर पाँच आएंगे, यहां पे ये तीन आएंगे, ये पाँच आएंगे, ये एक आएगा और ये साथ आएंगे, ये हमारा ऐसे ही पै दो सलाई हमने सीधी सीधी बल्यू कलर की डालनी है और एक हमारा ऐसे बल्यू और पेंक ऐसे आएगा डिजाइन दो सलाई हमने यहां पर बल्यू कलर की डालनी है आगे मैं आपको फिर से बताऊंगी यह सारा कंप्लीट करके मैं आपको फिर से दिखाऊंगी यह बाला और यह भाला देखिए फ्रेंड्स यह हमारा इतना बनने के बाद हमें अब क्या करना है यह हमारे पास हंडर्ड फंदे हैं इनको हमने पांच बागों में बांटना है चलिए पांच बागों में बांटके हमने इसे इन्हें काम करना है फंदों को कैसे करना है यह देखिए एक फंदा हमने ऐसे ही बनाया और यहां पे हमने यह दो का एक किया यह दो हो गए हमारे पास तीन चार पांच शे साथ आठ नो दस ग्यारे बारे ऐसे ही करके हमने यहां पे बीस बंदे लेने है बीस बीस फंदे आएंगे हमारे पांच हिस्सों में यह सो फंदे पांच हिस्सों में हमारे डबाइड हो जाएंगे एक, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, ये नो और देखिए, ये हमारा यो, दसमा पे आर है, इसको हमने क्या करना है यहां पे आएंगा हमारा, लास्ट बाला, बीस मफंदा इसको और इसको साथ में लेके, दो को हमने ऐसे उल्टा करके तीन का हमने एक बनाना है, यहां पे, ये दिखिए एक फंदा हमारा इदर से कम हो गया, और एक फंदा हमारा इदर से कम हो गया यहां बीज में भी हमें, बीस, बीस फंदे हमने लेके, पांच हिस्सों में हमने 100 फंदों को बाटना है और बीज में हमें 3 का 1, 3 का 1 करके यहां पे कम करने हैं फंदे 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 और यह जो दसमपेर है हमारा यह देखिए इसको ऐसे करके यह 7 वाला फंदा लिया और यह हमारे पास ऐसे बन गया फिर से 20 लेने हैं ऐसे ही करके हमने 5 हिस्सों में इसे डिवाइड करना है मैं आगे आपको फिर से बताऊंगी उल्टी सलाई हमारी सारी उल्टी आएगी अगली सलाई में आपको फिर से बताऊंगी देखिए फ्रेंट्स जह हमारी अगली रोह है यहां पर हमने यह एक फंदा ऐसे ही बनाना है यह फिर से दो का हमने एक बनाना है जो बीच वाले फंदे हैं वो हमें ऐसे ही बनाने हैं देखिए ऐसे ही हर सलाई में हमें यह साइडों में दो का एक बनाना है और यहां बीच में यह देखिए यह हमारे पास यह बीच बाला फंदा है एक बाला एक फंदा हमने इस तरब से लेना है यह देखिए यह दो बन गए और इसको ऐसे सलाई में गुमाके तीसरे को साथ में लिया ती इसे ही करके हमने जब हमारे पास दो दो या तीन तीन फंदे रह जाएंगे तो हम इसे बंद कर देंगे टूपी को अगर देखिए यह हमारे पास बीच बाला फंदा है जो हमने पहले कम किया था यह इसको ऐसे लिया इसे ही करके हमने हर सलाई में हमारे पास एक इदर से और एक इदर से कम होता जाएगा फंदा मैं आपको सारा बना के फिर से दिखा दूँगी देखिए फ़रेंस यह हमारा सारा घटाने के बाद यह ऐसी लाएं कलियां सी बनेंगी यह हमारे पास एक दो तीन चार पांच शे साथ आठ सिक्स्टीन फंदे रह गए हैं इन्हें हमें क्या करना है सुई के साथ हमने बंद कर लेना है यह देखिए इसे हम सुई में ले लेते हैं सारों कोई यह सारे फंदे हमने सुई में लेके इसे हमने इन्हें बंद कर लेना है एक बार पक्का करने के लिए तोबारा फिर से इन में से सुई निकाल लेंगे यह देखिए ऐसे हमारा यह बंद हो जाएगा और ऐसे हमने चाहिए जहां से इसकी सलाई करनी है यह देखिए ऐसे अच्छे से इसको सिलना है मैं इसको सलाई करने के बाद आपको यह फ्लैप भी सी के दखाऊंगी यह देखिए देखिए फ्रेंड्स यह हमारा सारी सलाई हो चुकी है यह देखिए यहां तक अभी हमें यह फ्लैप बाला हिस्सा सीना है यह देखिए इसको बड़े ध्यान से सिलना पड़ेगा यहां से यह देखिए यह वाली लाइन इसके साथ मिलाके ऐसी सिलना है यह देखिए ऐसे जैसे सिलना है इक फंदा हमने यहां से उठाना है और एक फंदा यह बाली लेना है इसको ऐसे सिलना है मैं सारा सिलके आपको फिर से दिखाऊंगी देखिए फ्रेंट्स यह हमारा सारा सिलके तयार हो चुका है यह देखिए इसको बड़े ध्यान से सीना है एक हमें इधर से फंदा उठा के और एक इधर से यह सारा हमारा सिलके कंप्रीट हो चुकी है टोपी यह देखिए यह देखिए ऐसी सलाई आएगी इसकी यह देखिए उपर से यह सारी हमारी टोपी बनके अब तयार है यह बेवी गर्ल के लिए टोपी है आप वाइस को भी पहना सकते हैं क्योंकि इसके लिए हमें वाइस वाला कलर चूज करना पड़ेगा जैसे बाइट हो गया बलैक हो गया जै गर्ल के लिए कलर है यह तो हमारी टोपी ऐसे बनके यह तैयार है सारी थैंक यू पूर वाचिंग माई वीडियो